हेलो दोस्तों, Bharat updates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज है 11 सितंबर और आज की यहाँ पे इंपॉर्टेंट अपडेट्स आप सभी के लिए लेकर यहाँ पर आ चुका हूँ। तो ये कुछ अपडेट्स हैं, आप देख रहे होंगे यहाँ पे। तो इसके अलावा और भी अपडेट्स हैं जो आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगे। ओके, तो चलिए फिर शुरू करते हैं पहली अपडेट से। तो ये रही दोस्तों, हिमाचल में 24 घंटों में कोरोना के 202 नए केस, दो सौ सैंतीस हुए ठीक, मंडी में 44, कांगड़ा में 41, हमीरपुर में 40, ऊना में 24, शिमला में 19, बिलासपुर में 15, चंबा में 6, किन्नौर में 6, कुल्लू में 4, सोलन में 3 और कुल संक्रमित की संख्या की बात करें तो दो लाख पंद्रह हज़ार चार सौ सैंतीस, एक्टिव केस एक हज़ार छः सौ बयासी और अब तक जो है दो लाख दस हज़ार एक सौ चौबीस जो है ठीक हो चुके हैं। ओके, तो ये दोस्तों लेटेस्ट अपडेट है अभी तक की कोविड नाइन्टीन थे। और दोस्तों बाकी की अपडेट्स मैं देता रहता हूँ Telegram के ऊपर, तो Telegram चैनल के ऊपर भी आप विजिट कर सकते हो, वहाँ पर भी आप ज्वाइन कर सकते हो। Telegram चैनल का नाम है Bharatupdates. इसके अलावा जितने भी पीडीएफ वगैरह होते हैं वो भी आपको Telegram के ऊपर ही आपको मिलेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। भारी बारिश से रामपुर में एनएच बंद, छः वाहनों पर गिरी चट्टानें, पाँच मकान क्षतिग्रस्त। तो भद्रास भरदास से लेकर रामपुर तक एनएच पर आया मलबा, बसें भी फंसी रहीं, दोपहर बाद मार्ग बहाल। तो दोस्तों ये देख सकते हो शिमला में भारी बारिश, कुल्लू में 21 ट्रांसफार्मर बंद। ओके, आज भी 10 जिलों में भारी बारिश का येलो अलर्ट जो है जारी हुआ है, प्रदेश भर में 21 सड़कें बंद। तो ये देख सकते हो यहाँ पे आज भी भारी बारिश का येलो अलर्ट जो है यहाँ पे दोस्तों जारी हुआ है। ठीक, चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। जल्दबाजी नहीं करेंगे, कोरोना संक्रमण के केस घटने पर ही खोलेंगे स्कूल, गोविंद। तो कहा कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति के लिए कर रहे जमीनी प्रयास, सुझावों पर किया जा रहा जाएगा अमल। और यहाँ पर जो है एक इम्पोर्टेंट अपडेट है स्कूलों के लिए। शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह ठाकुर ने कहा है कि प्रदेश में कोरोना संक्रमण घटने पर ही स्कूल खोले जाएंगे, सरकार इस मामले पर जल्दबाजी नहीं करेगी। उन्होंने कहा कि शिक्षा विभाग की ओर से स्कूलों को खोलने को लेकर भेजे प्रस्ताव की उनके पास अभी कोई जानकारी नहीं है। पड़ोसी राज्यों में कोरोना संक्रमण के मामलों में कमी आने पर स्कूल खोले गए हैं। शिक्षा मंत्री ने कहा कि 14 सितंबर तक स्कूलों को विद्यार्थियों के लिए बंद रखा गया है। आजकल नौवीं से बारहवीं कक्षा के विद्यार्थियों की परीक्षाएं जारी हैं, जल्द इस बाबत फैसला लिया जाएगा। तो जल्द ही इसके ऊपर कोई फैसला आएगा दोस्तों, ठीक है, फैसला लिया जाएगा। और उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति के कई के लिए कई ज़मीनी प्रयास जो यहाँ पे किए जा रहे हैं। ओके, तो ये दोस्तों लेटेस्ट अपडेट है। गगरेट के निजी स्कूल में एक साथ सोलह शिक्षक कोरोना पॉजिटिव। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। सरकारी संस्थानों में फुल हुई डीएलएड में सामान्य वर्ग की सीटें।
तो दो वर्षीय डिप्लोमा एलिमेंट्री एजुकेशन यानी कि डीएलएड के लिए सरकारी शिक्षण संस्थान डाइट में सामान्य वर्ग की सीटें, सभी सीटें भर चुकी हैं। अब वहाँ यहाँ पर केवल रिजर्व कैटेगरी की ही सीटें शेष बची हैं, जबकि निजी शिक्षण संस्थानों में सीटें भरी जा रही हैं। बोर्ड अध्यक्ष सुरेश कुमार सोनी ने बताया कि हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड 6 सितंबर से 18 सितंबर तक डीएलएड प्रवेश परीक्षा के लिए काउंसलिंग का आयोजन कर रहा है। निजी शिक्षण संस्थानों में सीटें भरने के लिए काउंसलिंग प्रक्रिया जो है जारी है। ओके, तो यहाँ पे निजी संस्थानों में भी सीटें भरने की काउंसलिंग प्रक्रिया जारी है। ओके, नेक्स्ट अपडेट ये रही। डाटा एंट्री ऑपरेटर इलेक्ट्रीशियन का नाम घोषित। दोस्तों बात हो रही है Hpssc की, तो हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर की तरफ से data entry operator post code आठ सौ अड़सठ की लिखित परीक्षा इलेक्ट्रीशियन पोस्ट कोड आठ सौ उनहत्तर का अंतिम परिणाम परीक्षा परिणाम जो है घोषित कर दिया गया है। डाटा एंट्री ऑपरेटर के एक पद के लिए छः हज़ार तीन सौ सत्रह अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था, इनमें से पाँच हज़ार एक सौ अड़तालीस पात्र गए पाए पाए गए थे। ठीक है, तो ये दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो। ठीक, और इनकी मूल्यांकन परीक्षा सत्ताईस सितंबर को सुबह साढ़े नौ बजे से आयोग के कार्यालय में होगी। वहीं आयोग ने इलेक्ट्रीशियन तकनीशियन पोस्ट कोड आठ सौ उनहत्तर के एक पद को भरने के लिए अंतिम परिणाम घोषित कर दिया है और ये आप यहाँ पे देख सकते हो। आप ये दोस्तों वेबसाइट के ऊपर भी चेक कर सकते हो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। दोस्तों इग्नू की तरफ से एक इम्पोर्टेंट अपडेट आप सभी के लिए। दोस्तों इग्नू के लिए जो है अभी अगर आप इग्नू से एमबीए करना चाहते हो तो उसके लिए आपको एग्ज़ाम नहीं देना पड़ेगा। तो एमबीए में बिना प्रवेश परीक्षा दाखिला अब आपको मिलेगा। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय इग्नू में अब जो है बिना प्रवेश परीक्षा के प्रवेश लिया जा सकता है। इग्नू ने इस कोर्स में सीधे प्रवेश की सुविधा छात्रों को दी है। यूनिवर्सिटी के ए आई सी टी ई से अप्रूव दो वर्षीय एम बी ए प्रोग्राम जुलाई 2021 सत्र से शुरू किया जा रहा है। इस कोर्स में किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से 50 फीसदी अंक के साथ और आरक्षित वर्ग में 45 फीसदी अंक प्राप्त स्नातक पात्र होंगे। प्रवेश के लिए आवेदन की अंतिम तिथि 30 सितंबर तय की गई है। इसके अलावा इग्नू में शैक्षणिक सत्र जुलाई 2021 के लिए विभिन्न master degree, bachelor degree, bachelor diploma, PG diploma तथा सर्टिफिकेट कार्यक्रमों में नए प्रवेश और बैचलर तथा मास्टर डिग्री कार्यक्रमों में पहले से पंजीकृत छात्रों के लिए अगले वर्ष सेमेस्टर में पुनः पंजीकरण की प्रक्रिया भी जारी रखी गई है। ओके, और इसकी अंतिम तिथि 15 सितंबर तक बढ़ा दी गई है। प्रवेश और पुनः पंजीकरण संबंधित जानकारी के लिए इग्नू के अध्ययन केंद्र से या इग्नू क्षेत्रीय केंद्र खलीनी शिमला के दूरभाष नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। और दोस्तों यहाँ पर आपको सिर्फ जो है एडमिशन लेनी होती है। ठीक है, जैसे अभी पंद्रह तारीख है, पहले इकतीस तीस से पहले दो तीन बार ये इग्नू जो है बढ़ा चुका है डेट आगे। तो यहाँ पे सिंपली होता है कि जैसे एडमिशन फॉर्म भरना होता है, उसके बाद फीस जमा होती है और फिर आपके एग्ज़ाम होते हैं तो वो बाद में होते हैं आपके एग्ज़ाम, यानी कि अभी साथ में ही सब कुछ हो जाएगा। पहले आपकी एडमिशन हो जाएगी, ठीक है, अभी अगले साल होगा आपका एग्ज़ाम, क्योंकि इसमें आई थिंक ईयरली सिस्टम होता है। ठीक है, तो आप एग्ज़ाम जो है आपका एक साल में होता है, जैसे सेमेस्टर सिस्टम नहीं होता है इसमें, तो इसमें एक साल होता है आई थिंक, ठीक है। हो सकता है कुछ में होता हो सेमेस्टर सिस्टम, बट जो पीजी का जो है वो इग्नू में अभी ईयरली सिस्टम में इसमें इसका चला हुआ कि साल में एक बार पेपर होंगे, ठीक है, दूसरे साल में फिर दूसरे पेपर होंगे, यानी कि फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर। ओके, चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। कॉलेज से अनुपस्थित विद्यार्थी कर रहे नीट और जेई परीक्षा की तैयारी। प्रथम वर्ष के उनतालीस फीसदी विद्यार्थी पहुंच रहे हमीरपुर कॉलेज। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। वन रक्षकों के सैंतीस पदों के लिए इक्कीस को शारीरिक परीक्षा देंगे आवेदक। अठारह हज़ार एक सौ तिरसठ अभ्यर्थियों ने किया है वन रक्षक पदों के लिए आवेदन। अक्टूबर में लिखित परीक्षा। तो वन विभाग ने वन रक्षकों के पदों को भरने के लिए भर्ती परीक्षा का शेड्यूल जारी कर दिया है। हमीरपुर वन सर्किल के अंतर्गत इन पदों को भरने के लिए शारीरिक दक्षता परीक्षा 21 सितंबर से राजकीय बहुतकनीकी संस्थान बड़ू के खेल मैदान में होगी। वन सर्किल के तहत वन रक्षकों के कुल सैंतीस पद जो हैं भरे जाएंगे। तो ये आप देख सकते हो यहाँ पे अठारह हज़ार एक सौ छत्तीस आवेदन आए हैं टोटल। इनमें से चौदह हज़ार सात सौ उनहत्तर पुरुष और अभ्यर्थी और तीन हज़ार तीन सौ सड़सठ जो है सतासठ जो है महिला अभ्यर्थी जो है शामिल हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। चालक के पदों के लिए दस्तावेजों का मूल्यांकन बाईस को। दोस्तों हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड धर्मशाला की तरफ से जो है चालक के दो पदों को भरने के लिए जो है मूल्यांकन दस्तावेज मूल्यांकन के लिए बुलाया गया है नौ अभ्यर्थियों को। इन पदों को भरने के लिए पाँच सितंबर को बोर्ड मुख्यालय में लिखित परीक्षा हुई थी और अभी मेरिट के आधार पर नौ अभ्यर्थियों को यहाँ पे दस्तावेज मूल्यांकन के लिए चुना गया है। बाईस सितंबर को दोस्तों इनकी इवैल्यूएशन होगी, डॉक्यूमेंट इवैल्यूएशन होगी, ठीक है। तो ये आपको साथ में लेकर जाना है, डॉक्यूमेंट्स होंगे आपके, उसके साथ दो दो यहाँ पे फोटोकॉपी भी साथ में लेकर जानी है, ठीक। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। पुलिस भर्ती प्रक्रिया शुरू, आयु में दो साल छूट, महिलाओं को पच्चीस फीसदी आरक्षण। हिमाचल में भरे जाएंगे कांस्टेबलों के तेरह सौ चौंतीस पद, इंटरव्यू नहीं होगा। गरीब सवर्णों को भी आरक्षण एक से इकतीस अक्टूबर तक होंगे ऑनलाइन आवेदन। कोविड नाइन्टीन के चलते बढ़ गई फीस। तो पुलिस मुख्यालय ने जारी किया भर्ती नोटिस, सौ रुपये देना होगा कोविड शुल्क। तो ये दोस्तों लेटेस्ट अपडेट है, यहाँ पे पुलिस भर्ती का नोटिफिकेशन आ चुका है। अगर दोस्तों डिटेल में आपको जानना है तो उसके लिए मैंने कल वीडियो बना दी थी, तो कल की वीडियो आप चेक कर लेना, ठीक है, डिटेल में बताया हुआ है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। टैट के लिए तेईस से करें आवेदन। दोस्तों Hp board की तरफ से टैट के लिए भी नोटिफिकेशन आ चुका है। आज टाइम लगा तो मैं इसके लिए स्पेशल वीडियो बना दूंगा। तेरह नवंबर से होंगी अध्यापक पात्रता परीक्षाएं। परीक्षा से चार दिन पहले डाउनलोड कर सकेंगे एडमिट कार्ड। इक्कीस नवंबर को होगा टीजीटी आर्ट्स टैट, ठीक है। तो टैट के लिए दोस्तों नोटिफिकेशन आ चुका है। टैट अगर इसने भरना हो तो भर सकते हैं, ठीक है। और तेरह नवंबर से इनकी परीक्षाएँ स्टार्ट होंगी टैट की, और शिक्षा बोर्ड ने अधिसूचना पर लगाई मोहर, अब आजीवन मान्य होगा टेट। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। यूजी पीजी में प्रवेश का शेड्यूल 20 तक जारी करेगा ICDEOL, यानी कि दोस्तों ICDEOL की तरफ से एक नोटिफिकेशन आपको जल्द ही देखने को मिलेगा। कौन सा नोटिफिकेशन, जैसे अगर किसी ने एडमिशन लेनी है यूजी या पीजी में, एमए करनी है या बीए करनी है, तो उसके लिए नोटिफिकेशन जल्द ही ICDEOL जो है जारी करने वाला है। ठीक है, जैसे नोटिफिकेशन आएगा मैं आपको बता दूंगा। इसके साथ ही यहाँ पर दो नए डिप्लोमा कोर्स शुरू करने की भी तैयारी यहाँ पर हो रही है। ठीक, तो ये दोस्तों लेटेस्ट अपडेट है। एमबीए कोर्स को भी इसी सत्र से शुरू करने की है तैयारी। तो ICDEOL की एडमिशन का इंतज़ार आपका ख़त्म होगा। बहुत दिनों से आप पूछ रहे थे कि ICDEOL की एडमिशन कब होगी, तो ICDEOL की एडमिशन अभी जल्द ही होने वाली है। जब भी होगी मैं आपको बता दूंगा। ठीक है, चलिए दोस्तों अभी कुछ देख लेते हैं, कुछ यहाँ पे I think छूटा होगा तो बहुत हम उसको अभी बता देते हैं आपको। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों बात कर लेता हूँ मैं पीजी एंट्रेंस के जो काउंसलिंग है उसके बारे में। दोस्तों कल भी बहुत सारे रिजल्ट आए हुए हैं, काउंसलिंग के लिए नोटिफिकेशन आए हुए हैं, है ना, रिजल्ट के भी नोटिफिकेशन आए हुए हैं, तो वो भी आप कल वाली वीडियो चेक कर लेना एक बार। ठीक है, क्योंकि पंद्रह पंद्रह सोलह नोटिफिकेशन कल आए थे। ठीक है, तो उसको आप चेक कर लेना, और उससे पहले और भी आए थे वो भी देख लेना। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों बात कर लेते हैं H P P G date sheet की। तो यहाँ पे और तो नहीं छूटा कुछ, देख लेता हूँ पहले, नहीं। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे H P P G date sheet में बदलाव हुआ, यानी कि चेंज हुआ है, उन्होंने जो है डेट शीट रिवाइज की है। ठीक है, तो कल अगर किसी ने वीडियो नहीं देखी है तो इसीलिए मैंने यहाँ पे आपको बताने के लिए ये लिखा हुआ है कि अगर किसी ने नहीं देखा है तो वो देख लेना, क्योंकि वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ये ना हो कि आप पहले पुरानी वाली जो डेट है उसको देख के जाएँ और रिवाइज जो आ चुकी है तो उन्होंने पहले ही लिखा है वहाँ पे रिवाइज डेट शीट। ठीक है, तो आपको कल वाली डेट शीट के अकॉर्डिंग जाना है वहाँ पे एग्ज़ाम देने के लिए। ठीक है, तो आप चेक कर लेना एक बार, वीडियो मैंने कल बना दी थी तो उसको चेक कर लेना, और आपको डेट शीट अगर चाहिए होगी तो मेरे Telegram चैनल के ऊपर आपको मिल जाएगी। ठीक है, Telegram चैनल का नाम है Bharat updates. ओके, और इसके साथ ही दोस्तों पीजी का जो रिजल्ट है आपका केमिस्ट्री का और काउंसलिंग शेड्यूल भी शायद उन्होंने बता दिया है केमिस्ट्री का ही, तो वो भी मैं आपको पीडीएफ यहाँ पे प्रोवाइड करवा दूंगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.